अपने बयान को वापस ले लिए हैं, जो उन्होंने आदेश दिया था कि भैया राइफल और पिस्टलवा के निकालो रिकॉर्ड की पंडित जी के पास कितना है। तो अरे लेके क्या करोगे? जनुआने पंडित जी के पास ना है, गरीब पंडित जी के पास तो है नहीं। आ तू ले लो रिकॉर्ड, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन डर गए हैं वो, वो डर गए हैं पंडित जी से। अरे सत्तर साल में ना तिलक मेरा खतरे में रहा, न मेरा चुटिया खतरे में रहा, न हिंदू धर्म खतरा में हुआ। आई साला क्या कहते हैं ये, जब से छः सालवा में सरकार आया है ना, जहाँ जहाँ चुनाव हो जाए वहीं हिंदू खतरा में हो जाता है। तो इनका लोकप्रियता नहीं है, और लोकप्रियता है कि लोग जो हैं अब इनको प्रधानमंत्री बना के अफसोस व्यक्त कर रहे हैं। और जो बीस पच्चीस हजार लोग लाइक वो किए हैं ना, वो अंधा भक्त लोग हैं और उनके भी पीड़ा है, लेकिन वो दर्शा नहीं पा रहे हैं। हम लोगों से अकेले में जरूर कहता है कि भाई बड़ा बुरा हाल है। तो ये तो न रोजगार दे रहे हैं न कुछ बात कर रहे हैं, और हम खिलौना बनाए और आप वो खिलौना के कमाई से करोड़ों के प्लेन में दौड़ते रहिए खाली हैं। हमारा बच्चा जो है, इस पढ़ने का उम्र है बच्चे का, तो उससे हम खिलौना बनवाए। अरे मन की बात तो आपकी सुनते सुनते जनता थक चुकी है, जन की भी तो बात कर लो आप, जन की बात कोई और करेगा? ये जनतंत्र है साहब, मनतंत्र नहीं चलता है यहाँ। जनता आपसे उम्मीद करती है कि मोदी जी आएंगे, संडे को आएंगे, कुछ ऐसा निर्णय लेंगे जिससे कि आद-, आम आदमी का भला होगा। इन्होंने कहा, क्या कहा? खिलौने बनाओ। क्या कहा? कुत्ते पालो। अरे भैया हद कर दिए माननीय प्रधानमंत्री जी आप तो। जनता ये उम्मीद में बैठा था कि आपका फोन, आप जो बोलिएगा तो कहिएगा कि भाई जेई और एनईटी का परीक्षा पर क्या संशोधन आपने किया। छात्र लोग देख रहा था, बेरोजगार नौजवान देख रहा था कि प्रधानमंत्री जी कुछ रोजगार की बात करेंगे। तो ये तो न रोजगार दे रहे हैं न कुछ बात कर रहे हैं, और हम खिलौना बनाए और आप वो खिलौना के कमाई से करोड़ों के प्लेन में दौड़ते रहिए खाली हैं। हमारा बच्चा जो है, इस पढ़ने का उम्र है बच्चे का, तो उससे हम खिलौना बनवाए। स्कूल का फीस तक आप माफ़ नहीं कर पा रहे हैं, आप यहाँ तक नहीं कह पा रहे हैं कि प्राइवेट स्कूल वालों अभिभावकों की स्थिति खराब है, कम से कम स्कूल जब तक नहीं खुला उस वो फीस तो ना लो, वो भी ले, आधा ले लो। ये भी पता नहीं कौन सी मानसिकता लेकर के शासन कर रहे हैं हम हिंदुस्तानियों पर कि समझ से परे है। और निजीकरण, निजीकरण, अरे भाई निजीकरण के तरफ जाने का मतलब है कि गुलामी की दास्ता को स्वीकार करना, समझ गए ना। आज प्राइवेट स्कूल का तो फीस माफ कराने की कैपेसिटी हमारे प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री में तो है नहीं, एक विधायक जो जनसेवक है उसमें भी नहीं है।
और कल होके जब रेलवे निजीकरण होगा, सारा संस्था निजीकरण हो जाएगा, तो आम जनता को जब ट्रबल होगा, परेशानी होगा, तो किसके बाप को बाप जाके कहेगा, किससे अपनी समस्या बताएगा, कौन उसकी फरियाद को सुनेगा? जिस तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी आया हमारे देश में, आ करके हमारे देश के लोगों को गुमराह किया और फिर बाद में हमारे आदमी को फौज में भर्ती करके हमारे आदमी को पिटवाया। आज ये सरकार वही काम कर रहा है। देख रहे हैं ना, छात्र अपना आंदोलन करता है, छात्र अपनी बात करता है कि भाई हमारी मांग ये है, आपका जो ये नीति है वो गलत है, आप काहे कर रहे हैं? तो पुलिस से पिटवाते हैं। वो पुलिस कौन है? हमारा ही तो भाई है, हिंदुस्तानी ही तो है। किसी किसान का बेटा ना वो पुलिस वाला है, कोई अंबानी का बेटा नहीं बना हुआ है। तो हम आपके माध्यम से अपने पुलिस वाले भाई से भी कहेंगे कि ये पुलिस वाले भैया, आज आप जो नौकरी कर रहे हैं ना, वो आज़ाद देश का देन है। भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, खुदीराम बोस, बिस्मिल्लाह खां जैसे लोगों ने कुर्बानी दी है, तब जाके हमको आज़ादी मिला है। इसलिए आप भी अपना डंडा चटकाने से पहले ये सोच लीजिए कि आप जिस पर लाठी बरसाने जा रहे हैं ना, वो भी आपका भाई है, किसी किसान का बेटा है, किसी मजदूर का बेटा है, कोई धन्ना सेठ का बेटा नहीं है। और हमको ये भी पता है कि योगी और मोदी जी के पुलिस में इतना ताकत नहीं है कि अंबानी जैसे लोगों को और मेहुल चौकसी जैसे लोगों को और नीरव मोदी जैसे लोगों के ऊपर डंडा बरसा दीजिए।
सर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता की बात कर रहे थे, कह रहे थे कि एक सर्वे आया था आज से ठीक दस दिन पहले, बताया जा रहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अगर आज के मौजूदा हालात में अगर चुनाव करा दिया जाए तो प्रधानमंत्री फिर से चुनाव जीत जाएँगे। इतनी लोकप्रियता बढ़ी है घटने की बजाय, आपको क्या लग रहा है?
देखिए, जहाँ तक कि आज तक की बात है ना, तो ये आज तक का जी न्यूज, ये सब जो है ना फेक न्यूज है। फेक गूगलों पर डालिएगा ना फेंकू मतलब तो आ जाएगा हमारे देश के प्रधानमंत्री का नाम, समझ रहे हैं आप। तो फेंकते फेंकते इतना ही फेंक दिए कि गूगल भी फेंकू कहने लगा इनको, गूगल भी जो है वो भी फेंकू कहने लगा कि कोई फेंकू है कौन, तो हमारे मोदी जी हैं फेंकू। और लोकप्रियता की जहाँ तक बात है, अरे आप 132 करोड़ देश के जनता के सौ यानी प्रधानमंत्री हैं, तो आपको तो लोग जानवे करता है कि आप प्रधानमंत्री हैं। लेकिन वो जो लाइकवा जो मिला है और डिसलाइक जो हुआ है पच्चीसों लाख बीसों लाख में, वो कहाँ चला गया? और लाइक जो मिला है इनको 20 से पच्चीस हज़ार लाइक मिला है। ये मन की बात जो कर रहे हैं, तो जो, जो इनको डिसलाइक किया है वो करने वाला कौन है? फेसबुक पर, ट्विटर पर कौन जाता है? पढ़े लिखे वर्ग जाते हैं। और पढ़े लिखे वर्ग कल उम्मीद में था, अभिभावक लोग भी उम्मीद में था कि आज प्रधानमंत्री जी जो हैं हमारे बच्चे के हक की बात करेंगे, परीक्षा को रोकने की या कोरोना से किस प्रकार से बचा जाए उस पर कुछ विचार रखेंगे। बढ़िया, अब देखें ना, 20 लाख करोड़ का ऐसा जुमला दिया कि वो पैसा कहाँ चल गया पते नहीं चला है। आम आदमी वहाँ के वहीं के वहीं रह गया और खाने के लाले पड़ गए उनको। तो कैसे इनका लोकप्रियता बढ़ रहा? हाँ, लोकप्रियता बढ़ रहा है इस बात का कि भाई ये हिटलर को भी मात दे, जनता परेशान और ये मोर नचा रहे हैं। जनता परेशान, जब हरियाणा में बाबा रामपाल पर गोली चल रहा था, वहाँ चल रहा था, तो ये जापान में जाके ड्रम बजा रहे थे। तो ये तो इनकी नीति रहा है। तो इनका लोकप्रियता नहीं है, और लोकप्रियता है कि लोग जो हैं अब इनको प्रधानमंत्री बना के अफसोस व्यक्त कर रहे हैं। और जो बीस पच्चीस हजार लोग लाइक वो किए हैं ना, वो अंधा भक्त लोग हैं और उनके भी पीड़ा है, लेकिन वो दर्शा नहीं पा रहे हैं। हम लोगों से अकेले में जरूर कहता है कि भाई बड़ा बुरा हाल है, लेकिन जब पार्टी के झंडा के नीचे हुआ आता है तो कहता है कि ना भाई हम तो मोदी जी के साथ हैं। तो रहो भाई तू नून रोटी खाओ और मोदी जी के जीतो। अगर अखिलेश हमरा जीतेगा तो दूध रोटी खाएगा भैया, अखिलेश जीतेगा।
अच्छा, आपको क्या लग रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्र पक्षी को दाना खिलाते हुए सामने आए, मोर को, और जो इधर राष्ट्र नागरिक है वो कटोरा लेकर के खड़ा हुआ है, भीख मांग रहा है जगह जगह, उनको खाने के पैसे नहीं है, लोगों के पास फीस जमा करने के लिए पैसे नहीं है, उसके बारे में क्यों नहीं सोच रहे हैं?
इनका सोच इसलिए नहीं ऐसा है, देखिए ये जो है ना, क्या कि चाणक्य भी कह गए, चाणक्य भी कह गए, जब चाणक्य से कहा गया कि आप राजा कहे नहीं बनते हैं कि चंद्रगुप्त को बना रहे हैं, तो वो बोले कि भाई राजा वही व्यक्ति बेहतर हो सकता है जिसके पास आस औलाद हो, जिसके पास परिवार हो, जो परिवार के दर्द और अपने बच्चों का दर्द समझेगा ना, वही अपने जनता के भी औलाद का दर्द समझेगा। तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा कारण रहा है। अटल जी, देखिए अटल जी कितना बढ़िया आदमी थे, वो कहते थे कि हम कुमारे हैं लेकिन ब्रह्मचारी नहीं है भाई, उनको दर्द पता था लोगों का। अटल जी वही अटल जी हैं जिनके दम पर आज भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी हो रहा है, है ना। वो अटल जी भी जब लोकसभा में पहुंचे थे, प्रधानमंत्री बने थे, तो कहते कि 60 साल में बहुते काम हुआ है, देश हमारा बहुत मजबूत हुआ है, जो कुछ रह गया है उसको हम पूरा करेंगे। ये जब से आए हैं तब से कहते हैं कि 70 साल में कुछ होबे नहीं किया है। ये, और सबसे बढ़िया बेटा कौन होता है? सबसे बढ़िया बेटा आप अपने पिताजी के लड़के हैं। आपके पिताजी अगर एगो मकान बना के दिए हैं और उसके जगह पर एगो और बना दीजिएगा तो आप गांव वाला भी कहेगा कि नहीं जी साहब बहुत बढ़िया लड़का है उनका इतना। और उसी में आप दिल्ली में घूमिए और गांव में जाके जमीनमा बेच दीजिए तो कहेगा बड़ा नालायक है। तो 70 साल में कुछ नहीं किया, इसरो दे दिया, रेलवे दे दिया, राष्ट्रीयकृत करके बैंक दे दिया, सारा काम घर घर तक लोगों को पहुंचा दिया, आधार कार्ड दे दिया, पेंशन दे दिया, राइट टू इंफॉर्मेशन दे दिया। और आपसे जब हम पूछते हैं पीएम फंड में कितना पैसा है, आया और गया, तो कहते हैं खबरदार जेल भेज देंगे बोलेगा। तो, तो ये तो हालात है साहब।
अच्छा, उत्तर प्रदेश की जो खस्ता हालात देखने को मिल रही है, आए दिन घटनाएं सामने आ रही हैं, आप माननीय अखिलेश जी के पार्टी से जुड़े हुए हैं और मेरा सवाल है कि जिस तरीके से ब्राह्मण को लेकर के जो घटनाएँ बताई जा रही हैं, जो ब्राह्मणों को लेकर के जो सियासी घमासान मचा हुआ है, उसको आप किस नज़रिए से देखना चाहते हैं?
कानून नाम की चीज कोई होता है कि नहीं होता है हमारे देश में, है कि नहीं है? कि सिर्फ कानून गरीबी के लिए बना है? कान जब वो आत्मसमर्पण कर दिया तो वो कौन सा ऐसा ड्रामा हुआ था कि भाई टाटा सफा, सफारी में जा रहा है, एस पी निकल रहा है, अल्टी पल्टी ठोकम ठाक कर दिए, चलिए उसको भी ठोक दिए, कोई बात ना था। वो उन्नीस साल का बच्चा अमर दुबे जिसका तीन दिन पहले शादी हुआ, चलिए अमर दुबे को आपने इस ये कह के ठोक दिया कि भाई ये भी बड़का गुंडा था। वो बेचारी उसकी घरवाली की क्या दिक्कत था भाई? यानी कि ब्राह्मण समाज के बहू बेटी की कहीं कोई कदरे नहीं रह गया है, कहीं कोई इज्जतें नहीं रह गया है इस सरकार में। भगवान विष्णु जी के छठे अवतार परशुराम जी, उनका भव्य मूर्ति का निर्माण 108 फीट ऊंचा 20-25 एकड़ में लखनऊ के पावन धरती पर माननीय अखिलेश यादव जी के आह्वान पर बनने जा रहा है। और वो भी चुनाव से पहले। राम के नाम पर राजनीति अगर किसी ने किया तो वो भाजपा, लेकिन समाजवादी पार्टी भगवान परशुराम के नाम पर राजनीति नहीं कर रहा है, भगवान परशुराम के नाम पर वोट नहीं मांग रहा है, लेकिन इतना जरूर कह रहा है कि ए ब्राह्मण देवता, ए मेरे ब्राह्मण भाई, ए अग्रणी, हे बुद्धिजीवी, हम आपके लिए समाजवादी पार्टी का एक एक सिपाही आपके लिए सदैव तत्पर है, आपके मान सम्मान में कहीं भी समझौता नहीं होने देगा समाजवादी पार्टी, और आपके साथ है।
अच्छा, माननीय योगी आदित्यनाथ ने अभी हाल ही में ब्राह्मणों को जो लगातार जो हत्या हो रही है उसको देखते हुए उन्होंने बोला कि आखिर में ब्राह्मणों के पास कितने ऐसे लाइसेंसी रिवॉल्वर हैं, चाहे बंदूकें हैं, इस तरीके के जो भी इक्विपमेंट है उन लोगों के पास में, उसका आंकड़ा जो डिटेल निकालने के लिए जो डीएमओ को दिया गया था, जितने भी जिला अधिकारी हैं उनके पास गया था, अब वो वापस ले लिया गया है। पहले तो निर्णय करते हैं कि मंगाया जाए आंकड़ा, फिर मना कर देते हैं, ऐसा क्यों?
बुद्धि छितरा गया है, बुद्धिया जो है ना इनका छितरायल है। छितराने का मतलब यह कि सोचते हैं कि ब्राह्मण को टारगेट करें। अब इनको भय लग रहा है कि अखिलेश जी उधर भैया भगवान परशुराम को ले आ रहे हैं, और भगवान परशुराम तभी इस धरती पर आते हैं जब जब जो है अत्याचार और अनाचार बढ़ा है। तो भग-, आप आज के डेट में उत्तर प्रदेश में रावण राज अगर कह दूं तो पुण्यात्मा रावण के भी आत्मा को तकलीफ पहुंचेगा, उसको भी तार तार कर दिया है। क्या कि माता सीता वहाँ सुरक्षित रही थी, लेकिन यहाँ कोई बेटी हमारी सुरक्षित नहीं है। और ये जो ब्राह्मण लोग हैं हमरे, ये ब्राह्मण, ब्राह्मण जो है हमेशा जो है अग्रणी भूमिका निभाया है देश हित में, आर्थिक नीति के रूप ऊपर, चाहे वो समाज की संस्कृति व्यवस्था बनाने की बात हो। तो इसलिए ब्राह्मण को टारगेट करना छोड़े और छोड़, आज जो अपने बयान को वापस ले लिए हैं, जो उन्होंने आदेश दिया था कि भैया राइफल और पिस्टलवा के निकालो रिकॉर्ड की पंडित जी के पास कितना है, तो अरे लेके क्या करोगे? जनुआने पंडित जी के पास ना है, गरीब पंडित जी के पास तो है नहीं।
आ तू ले लो रिकॉर्ड, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन डर गए हैं वो, वो डर गए हैं पंडित जी से। अरे सत्तर साल में ना तिलक मेरा खतरे में रहा, न मेरा चुटिया खतरे में रहा, न हिंदू धर्म खतरा में हुआ। आई साला क्या कहते हैं ये, जब से छः सालवा में सरकार आया है ना, जहाँ जहाँ चुनाव हो जाए वहीं हिंदू खतरा में हो जाता है। अब बंगाल में खतरा में है, बिहार में खतरा में है, हम लोग सुरक्षित।